यहाँ की जनता ने हमेशा कांग्रेस का साथ दिया है। क्योंकि हम लोग संगठन से जुड़े हुए लोग हैं, संगठन का जब भी कोई काम आता है, हम संगठन में नहीं है पर संगठन का पूरा काम करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं IBC24 का लोकप्रिय कार्यक्रम Khabar Bebak चैनल पर। आज हम छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल के अध्यक्ष Atal Shrivastava से बात करेंगे, जो कि कोटा से दावेदार भी हैं। कोटा का मुकाबला क्या इस बार बिलासपुर में उस लोकसभा चुनाव का बदला होगा जो कि अरुण साव और आपके बीच हुआ था?
देखिए, कोटा हमेशा से कांग्रेस का बहुत ही पारंपरिक क्षेत्र रहा है। यहाँ की जनता ने हमेशा कांग्रेस का साथ दिया है। आज़ादी के बाद से कभी भी भारतीय जनता पार्टी इस क्षेत्र को जीत नहीं पाई है, तो मुझे ऐसा विश्वास है। और यहाँ से बहुत अच्छे बड़े बड़े नेता ने इसका प्रतिनिधित्व किया, स्वर्गीय मथुरा प्रसाद दुबे, स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद शुक्ल जी, उसके बाद श्रीमती रेणु जोगी जी अभी प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। तो इस क्षेत्र की जनता भी सजग है और यहाँ से जो पहले प्रतिनिधि थे उन लोगों ने इस क्षेत्र की जनता के लिए काम किया है।
बिलासपुर लोकसभा चुनाव में 2019 में अरुण साव भारी पड़ गए थे आप पर, तो इस बार 4 साल में 3 साल में ऐसा क्या परिवर्तन हुआ है जो आप कोटा को निकाल सकेंगे?
देखिए, हम लोग लोकसभा के चुनाव में परिणाम तो पूरे आठों विधानसभा में ख़राब आए थे, पर मस्तूरी विधानसभा हमने कांग्रेस ने जीती थी और कोटा विधानसभा में केवल 2260 वोट से हम चुनाव हारे थे। तो कहीं ना कहीं जो थोड़ा सा मार्जिन रह गया था, वो कुछ कोशिश ऐसी थी कि कहीं ना कहीं मुद्दे जो थे वो राष्ट्रीय मुद्दे थे, नरेंद्र मोदी के नाम पर चुनाव लड़े जा रहे थे और वो मुद्दे चल गए। पर उसके बाद भी कोटा की जनता ने केवल 2260 वोटों से ही पीछे रखा। तो ये कहीं ना कहीं बात है जहां हम 20-20 हज़ार वोटों से भी हारे, बेलतरा है और दूसरे विधानसभा क्षेत्र हैं, पर कोटा विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस का हमेशा साथ दिया है।
पर 2018 के चुनाव में कांग्रेस तीसरे स्थान पर रही और 18,000 वोट से पीछे थी। ये 5 साल में 18,000 वोट का अंतर कैसे पाटेंगे, जबकि यहाँ पे आपके विधायक भी नहीं थे, पार्टी की सक्रियता भी अपेक्षाकृत कम थी।
देखिए, इस प्रदेश के जो प्रथम मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी जी, उनकी धर्मपत्नी श्रीमती रेणु जोगी यहाँ से चुनाव लड़ी थी छचका से, जो कि कांग्रेस का ही एक टूटा हुआ धड़ा था। और चूंकि वो 3 साल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रहे थे और कांग्रेस के विभिन्न पदों पर रहे थे, तो उनका एक अपना प्रभामंडल था, जिसके कारण बहुत सारे कांग्रेसियों ने भी उनका साथ दिया। इस कारण रेणु जोगी जी चुनाव तो जीत गई और कांग्रेस का कैंडिडेट बहुत नए थे, उनको एरिया के बारे में बहुत कम समय मिला था, इसलिए वो चुनाव हार गए। पर अब स्थितियां बदल गई हैं। इन 5 सालों में छत्तीसगढ़ के साथ साथ कोटा विधानसभा क्षेत्र में रहने वाले किसान, वहाँ के आदिवासी, उन्होंने देखा कि छत्तीसगढ़ सरकार, माननीय भूपेश बघेल की सरकार किस तरीके से छत्तीसगढ़ के हित के लिए काम कर रही है। वनोपज की खरीदी हो रही है, किसानों को 2540 रुपये धान का मूल्य मिल रहा है, किसान समृद्ध हो रहे हैं। तो ये चीज़ें अब पलटेगी। और जो
पर कोटा में गिराने के लिए कुछ खास नहीं किया। कोटा में क्या ऐसी एक्स्ट्रा काम किया आपने?
देखिए, सबसे पहली चीज़ तो गोरेला पेंड्रा मरवाही छत्तीसगढ़ हमारी सरकार आने के बाद जो पहला जिला बना, तो मुख्यमंत्री जी की मंशा थी कि पेंड्रा गोरेला मरवाही के लोग 100 किलोमीटर दूर कलेक्ट्रेट में जाते थे, अपना काम कराने जाते थे, तो उन्होंने पहला जिला बनाया। सबसे बड़ी सौगात तो उन्होंने पेंड्रा गोरेला मरवाही को यही दी थी कि यहाँ पर जिला बनाया। उसके बाद जिला बनने के बाद जितना पैसा उन्होंने काम के लिए दिया है, तो मुझे लगता है कि उसमें हमारा पेंड्रा का और गोरेला का 62 बूथ भी आता है जो कोटा विधानसभा क्षेत्र में है। तो यहाँ की जनता के साथ विकास तो हुआ है।
Atal Shrivastava बिलासपुर संभाग में तो एक बड़ा चेहरा है, इनको सत्ता में जगह मिलती पर संगठन में जगह नहीं मिलती है, क्या ये कोई पीड़ा है ऐसी कुछ?
नहीं, मैं प्रदेश कांग्रेस कमेटी का महामंत्री रहा हूँ 5 साल तक, 6 साल तक। उसके बाद 1.5 साल में प्रदेश कांग्रेस कमेटी का उपाध्यक्ष रहा। और ये नियम है कि जब आप किसी मंडल में बनते हैं, चेयरमैन बनते हैं, तो आपको संगठन का पद छोड़ना पड़ता है। और मैंने अपना संगठन का पद छोड़ा और अभी छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल का अध्यक्ष हूँ। संगठन, चूँकि हम लोग संगठन से जुड़े हुए लोग हैं, संगठन का जब भी कोई काम आता है, हम संगठन में नहीं हैं पर संगठन का पूरा काम करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं।
पर एक समय वो था जब बिलासपुर सीट से, विधानसभा सीट से आपके नाम लिया जाता था, अब कोटा और बेलतरा हो रहे हैं, तो बिलासपुर से क्विट करने के पीछे कोई कारण था?
देखिए, ऐसा नहीं तो पहले हमने कभी कोटा या बेलतरा की साइड देखा ही नहीं था, क्योंकि शहर में रहते थे, शहर की राजनीति करते थे। लोकसभा चुनाव लड़ने के बाद मुझे महसूस हुआ कि ज़्यादा सुकून गांव की राजनीति करना है, गांव में विकास कार्य करना है, वहाँ के लोगों को ज़्यादा ज़रूरत है। शहर के लोग तो अपना काम किसी न किसी तरीके से निकाल लेते हैं। तो।